हाय एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel CUET SuperGrades by Toprankers। मैं पंकज सर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और आज का सेशन बहुत ही खास है हमेशा की तरह, क्योंकि आज के सेशन में हम सीखने वाले हैं best shortcuts for quantitative aptitude. अगर आप इस साल कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन देने वाले हैं जिसमें सीयूटी भी आता है और आप चाहते हैं कि वहां पर आप quantitative aptitude के हर एक चैप्टर के सवालों को बहुत बेहतर तरीके से अटेम्प्ट कर पाएं और आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स बढ़ें, तो आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के सेशन में मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूं क्वेश्चन को अप्रोच करने का, सॉल्व करने का, जिसका यूज आप मल्टीपल चैप्टर्स में, अलग-अलग चैप्टर्स में, अलग-अलग टाइप ऑफ क्वेश्चंस में कर सकते हैं। जी हाँ, अलग-अलग टाइप ऑफ क्वेश्चंस अलग-अलग चैप्टर्स पर कर सकते हैं। एक ही तरीका है, एक ही तरीके से सारे सवाल सॉल्व हो जाते हैं। कोई फॉर्मूला याद नहीं करना है, कुछ नहीं सीखना है, बस ये एक मेथड को समझना है, जानना है, और अगर आप इसको समझ लेते हैं तो आपके लिए थोड़ा सा जीवन आसान हो जाएगा। तो पहले इस मेथड का नाम क्या है? इस मेथड का नाम है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। ठीक है, अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड में क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो हमको मालूम है कि क्या होता है, बट एक्चुअली में आप जो समझ रहे हैं वैसा कुछ यहां पर नहीं है। ये बहुत ही यूनिक चीज है और ये चीज आपने बचपन में की हुई है, बट इसको अब जो हम अप्रोच करेंगे वो तरीका अलग है। ठीक है, इसमें जो हम करने वाले हैं वो तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। ठीक है, तो इसमें पहले समझ लेते हैं कहानी की इसमें करना क्या है। ठीक है, एक एग्जांपल के थ्रू बात कर लेते हैं। मान लीजिए आपके पास में एक कंटेनर है, ठीक है, और इस कंटेनर में आपके पास 40 लीटर जो है वो मिक्सचर है मिल्क और वाटर का, जिसमें मिल्क और वाटर का रेशियो जो है वो थ्री इज टू टू है। अब इसमें हो क्या रहा है कि इसमें आपसे बोला गया है कि इसमें आप x लीटर वाटर मिलाएंगे, ठीक है, या कितने अमाउंट में वाटर मिलाया जाए जिससे कि जो नया मिक्सचर मिले आपको उसमें मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो वन इज टू टू हो जाए। या आपसे ये बोला जा सकता है कि इसमें कितना पानी मिलाया जाए जिससे कि नए मिक्सचर में पानी की क्वांटिटी मिल्क की क्वांटिटी का डबल हो जाए, ट्वाइस हो जाए। ठीक है, समझ में आ गया। अब यहां पर सर इस तरह के सवाल तो हमने देखे हुए हैं, बट जो मेथड मैं आपको अभी बताने वाला हूं वो मेथड से आप ये सवाल और इसके जैसे और सवाल और अलग-अलग चैप्टर के अलग-अलग कॉन्सेप्ट पर बेस्ड सवाल भी कर पाओगे। और उसके लिए जरूरी क्या है कि इस मेथड को पहले समझ लेते हैं कि ऑपरेट कैसे होता है। ठीक है, अच्छा, अब मैं अगर आपसे बोलता हूं कि यहां पर ये मेथड वहां वहां लग सकता है जहां जहां पर आपके पास में इनिशियल और फाइनल रेशियो अवेलेबल है और उनके बीच में कुछ डिफरेंस भी आपको पता है, वहां पर ये चीज लग सकती है। मतलब, मतलब ये कि मान लीजिए ये मिल्क और वाटर का इनिशियल रेशियो थ्री इज टू टू था और बाद में ये रेशियो वन इज टू टू हो गया, और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपने पानी मिलाया। तो अगर पानी जितना पहले था उसमें आपने x लीटर पानी मिला दिया तो यहां पर पानी की क्वांटिटी जो आएगी वो पहले वाले से ज्यादा आएगी। कितना ज्यादा आएगी? X लीटर ज्यादा आएगी। ठीक है, तो इन दोनों का ये डिफरेंस है। और अगर ये डिफरेंस है तो ऊपर वाले में से हमने नीचे वाले को सब्ट्रैक्ट किया है, ऊपर वाला जो था वो नीचे वाले से कम था, तो छोटे में से जब बड़े को घटाते हैं, माइनस करते हैं, तो यहां पर नेगेटिव साइन आता है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको। फिर हमने बात करी कि सर हमने तो पानी मिलाया, हमने तो दूध नहीं मिलाया, मिल्क नहीं मिलाया, तो जितनी क्वांटिटी यहां पर है उतनी ही क्वांटिटी यहां पर भी होनी चाहिए। इसका मतलब इसका जो डिफरेंस आना चाहिए वो क्या आना चाहिए? जीरो आना चाहिए, बस। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मेथड मैं आपको बता रहा हूं, ये मेथड हम कहां कहां लगा सकते हैं, जहां पर आपको इनिशियल और फाइनल का रेशियो पता है और उनके बीच का डिफरेंस आपको पता है। आपको अगर ऐसा कहीं पर भी दिखाई दे रहा है, किसी भी चैप्टर में दिखाई दे रहा है, आप ये मेथड लगा सकते हो, आपका आंसर आ जाएगा। अब यहां पर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन का खेल क्या है वो समझ लेते हैं। तो एक क्रॉस होता है ऊपर की तरफ और एक क्रॉस होता है नीचे की तरफ, एक क्रॉस होता है नीचे की तरफ, ठीक है। अब ये कैसे होता है मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि आपने बोला थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू, तो सिक्स और टू का डिफरेंस कितना आ गया? फोर, वो आपने यहां लिख दिया, तो आपने लिख दिया फोर यूनिट। और दूसरा क्रॉस यहां पर होगा वन इंटू माइनस एक्स, तो माइनस एक्स आएगा, टू इंटू जीरो तो जीरो आएगा। अब आपको डिफरेंस निकालना होता है बड़ा माइनस छोटा, तो जीरो और नेगेटिव में कौन बड़ा होगा? जीरो बड़ा होगा। डिफरेंस निकालेंगे तो जीरो माइनस माइनस एक्स, तो कितना आ जाएगा? एक्स, और ये लीटर में। अब आपको पता है कि फोर यूनिट जो है वो एक्स लीटर के बराबर है, आपको एक्स की वैल्यू चाहिए थी, तो आप बोलोगे सर ये तीन और दो कितना होता है सर? पांच यूनिट होता है। इस पांच यूनिट की वैल्यू किसके बराबर है? फोर्टी लीटर के बराबर है। तो आप बोलोगे सर ये जो पांच यूनिट है ये बराबर है किसके? फोर्टी लीटर के। तो क्या आपको यहां से एक यूनिट की वैल्यू मिल रही है? फाइव एट फोर्टी होता है, तो अगर एक यूनिट जो है वो आठ लीटर के बराबर है तो चार में अगर आठ मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर जो वैल्यू आएगी फोर इंटू एट करने पे वो थर्टी टू लीटर आएगी। इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी है? थर्टी टू। आपने थर्टी टू लीटर पानी मिलाया था इस सवाल में। तो यहां पर आपको ये अप्रोच, इस तरीके से सवाल को अप्रोच करना है, ये अप्रोच आपको सीखना है, इस पे कमांड करनी है। मैं बहुत सारे सवाल आपको अभी करवाने वाला हूं और सब में अलग-अलग पैटर्न्स होंगे, अलग-अलग टाइप के सवाल होंगे, अलग-अलग कॉन्सेप्ट पर बेस्ड सवाल होंगे, बट करने का प्रोसेस यही है। ध्यान ये देना है कि क्या हमें शुरू वाला और बाद वाला रेशियो पता है और उनके बीच में कुछ रिलेशन दिया गया है, डिफरेंस दिया गया अगर है तो हम लगा देंगे। ठीक है, समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की? हाँ या ना?
ठीक है, चलिए तो इसको हम आगे बढ़ाते हैं और सवालों के थ्रू बात करते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस पर एक सवाल है, आपने देखा होगा आपके किताबों में, स्टैंडर्ड बुक्स में ये सवाल मिल जाता है, पेपर में भी कई बार आया है ये सवाल। सवाल में लिखा है person sold an article for eight one by three percent profit. तो सबसे पहला data eight one by three percent का प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट हुआ इसलिए हम एरो ऊपर की तरफ रखेंगे और इसका मतलब होता है वन बाय ट्वेल्व। तो वन बाय ट्वेल्व का प्रॉफिट हुआ है, ये हमने लिख के रख लिया। Had he bought the article at rupees one twenty less, अगर वो इसी आर्टिकल को जिसे वो बेच रहा है उसे एक सौ बीस रुपए कम दाम पर खरीदता, and sold it for rupees one eighty less, और उसे बेचते समय पहले के मुकाबले एक सौ अस्सी रुपए कम करके बेचता, there would be a loss of thirty three one by three percent, तब उसे thirty three one by three percent का लॉस होता। तो thirty three one by three percent का लॉस होता। थर्टी थ्री वन बाई थ्री का मतलब होता है वन बाय थ्री का लॉस। ठीक है, तो आपसे फाइंड द इनिशियल सीपी, आपको इनिशियल सीपी निकालना है। अब देखो मैं आपको क्या बताने वाला हूं, ध्यान से समझना। यहां पर अगर आपको वन बाई ट्वेल्व का प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट किस पर होता है, कॉस्ट प्राइस पर होता है। तो यहां पर जो बेस वैल्यू होती है ये हमारा कॉस्ट प्राइस होता है, और अगर ये प्रॉफिट परसेंटेज दिया था तो ये ऊपर वाला हमारा क्या है, प्रॉफिट है। तो हम ये बोलेंगे कि ये सीपी है, ये एसपी है। हमारा जो सीपी है अगर वो ट्वेल्व है तो हमें एक का प्रॉफिट हुआ, तो हमारा जो एसपी होगा वो थर्टीन हो जाएगा। ये पहला रेशियो हमारे पास आ गया, ठीक है, इनिशियल रेशियो आ गया। ठीक है, अब आपसे बोल रहा है वन बाय थ्री का लॉस हो रहा है, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, वो होता तो हमें सीपी पे ही है। तो ये जो बेस वैल्यू है ये आपकी क्या है, सीपी है, और ये जो वन है ये आपका लॉस है। तो आप बोलोगे यार कि तीन रुपए की कोई चीज थी, मैं उसे एक रुपए की लॉस पर बेच रहा हूं, यानी कि मैं दो पर बेच रहा हूं। ठीक है, तो ये आपके इनिशियल सीपीएसपी का रेशियो, ये फाइनल सीपीएसपी का रेशियो। अब आपसे बोला गया है कि आपने इसको वन ट्वेंटी रुपीज लेस में खरीदा होता, यानी कि ऊपर जो सीपी है और नीचे जो सीपी है उसके बीच का जो डिफरेंस है वो एक सौ बीस रुपए है। और अगर वन एट्टी लेस में बेचा होता, यानी कि ऊपर जो एसपी है और नीचे जो एसपी है उसके बीच का जो डिफरेंस है वो वन एट्टी है। बस बात खत्म। मैंने आपसे क्या बोला था कि यहाँ पर डेटा को आपको एज इट इज यूज करना है, इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपको उसको सिंप्लीफाई नहीं करना है, है ना। आप बोलोगे सर इसको तो कैंसिल कर सकते हैं, नहीं करना है, नहीं करना है, एज इट इज यूज करो। अब यहाँ पर क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन शुरू हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका कितना, ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा आपका थर्टी नाइन। ट्वेंटी फोर और थर्टी नाइन का जो डिफरेंस है वो आ जाएगा आपका कितना, फिफ्टीन। ठीक है, जो कमजोर बच्चे हैं वो देख लें, आपका थर्टी नाइन आया और ये ट्वेंटी फोर आया, इसका डिफरेंस जो आएगा वो कितना आएगा, फिफ्टीन आएगा। ठीक है, तो ये फिफ्टीन यूनिट आ गया इज इक्वल टू, अब दूसरा जो क्रॉस आएगा वो यहां पर आएगा, तो यहां पर लिखेंगे थ्री इंटू वन एट्टी जो कि फाइव फोर्टी होता है, ठीक है, और टू इंटू वन ट्वेंटी जो कि टू फोर्टी होता है। तो इसका जो डिफरेंस आएगा वो कितना आएगा, तीन सौ आएगा। तो यहां पर अपन ने लिख दिया तीन सौ, बात खत्म हो गई, ठीक है। अब आपसे क्या बोल रहा है, आपसे बोल रहा है इनिशियल सीपी बता दो। इनिशियल सीपी यानी कि बारह की वैल्यू बता दो, बस खत्म। तो बारह की वैल्यू आपको बतानी है। तो आपको यहां पर मल्टीप्लाइंग फैक्टर दिख रहा है क्या कि ये ट्वेंटी टाइम्स हो रहा है, ट्वेंटी टाइम्स हो रहा है क्या, है ना, हाँ हो रहा है। तो इसका ट्वेंटी टाइम्स कर देंगे, तो इसका ट्वेंटी टाइम्स करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका टू फोर्टी हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा आपका टू फोर्टी हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी जो इनिशियल कॉस्ट प्राइस थी वो कितनी थी, टू फोर्टी रुपीज थी। वो कितनी थी, टू फोर्टी रुपीज थी। यहां तक मेरे ख्याल से कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं होनी चाहिए। अभी हम इसी टाइप के और भी सवाल करेंगे, बट वो अलग-अलग चैप्टर से, है ना, बिलोंग करते हैं, तो आपको समझ में आएगा कि यार एक्चुअली में बस इनिशियल रेशियो, बाद वाला रेशियो पता होना चाहिए, उनके बीच में एक डिफरेंस क्रिएट होता है, वो डिफरेंस हमें पता होना चाहिए, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की, हाँ या ना, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है? अगर क्लियर है तो हम आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब आपसे बोला A and B earn in the ratio two is to one. तो ए और बी जो अर्न करते हैं, कमाते हैं, वो टू इज टू वन के रेशियो में कमाते हैं। तो मैंने यहां पर लिखा कि टू इज टू वन के रेशियो में इनकी इनकम है। किसकी बात कर रहे हैं, ए और बी की बात कर रहे हैं, ठीक है। They spend in the ratio five is to three, तो इनके जो एक्सपेंडिचर है उसका जो रेशियो है वो फाइव इज टू थ्री है। किसकी बात कर रहे हैं, ए और बी की बात कर रहे हैं। अब आपको मालूम है कि इनकम और एक्सपेंडिचर का जो डिफरेंस होता है वो सेविंग होता है, तो यहां पर आपका सेविंग आना चाहिए। बट सेविंग हमें क्या लिखना है, वैल्यू के फॉर्म में लिखना है, बट यहां पर कुछ और दिया है। यहां पर लिखा है and save in the ratio four is to one. अब मैंने आपसे बोला कि यहां पर डेटा जो है वो रेशियो के फॉर्म में नहीं होना चाहिए, बट ये तो अभी रेशियो के फॉर्म में दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बोल रहा है find the monthly income of each, आपको दोनों की मंथली इनकम बतानी है। If the total monthly savings of both A and B together is rupees five thousand, यानी कि दोनों की जो टोटल सेविंग्स हैं, दोनों की जो टोटल सेविंग्स हैं फोर प्लस वन यानी कि फाइव यूनिट, फाइव यूनिट, ये आपका किसके बराबर है, ये आपका फाइव थाउजेंड के बराबर, ठीक है, फाइव थाउजेंड के बराबर है। ओ, तो यहां पर एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर मिल गया क्या, हाँ थाउजेंड टाइम मिल गया। इसका मतलब ये हो गया कि ये आपका कितना होगा, चार हजार होगा, और ये आपका क्या होगा, एक हजार होगा, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां तक अब नहीं होनी चाहिए। तो अब हम यहां पर क्या कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन शुरू करते हैं। तो टू थ्री जा सिक्स, वन इंटू फाइव फाइव, सिक्स माइनस फाइव कितना आ जाएगा, वन यूनिट आ जाएगा।
ठीक है, आ गया। दूसरा क्रॉस क्या करेंगे, फाइव इंटू थाउजेंड यानी कि five thousand, three into four thousand यानी कि twelve thousand, twelve thousand minus five thousand यानी कि सेवन थाउजेंड, तो यानी कि ये आ जाएगा आपका सेवन थाउजेंड, है ना। Twelve thousand minus five thousand seven thousand, यानी एक यूनिट की वैल्यू सात हजार है, यानी इसकी वैल्यू आ चुकी है सेवन थाउजेंड, सेवन के लिख दिया मैंने। तो अगर वन किलो सेवन के है तो टू किलो कितनी होगी, फोर्टीन थाउजेंड यानी फोर्टीन के। तो दोनों की जो मंथली इनकम है वो चौदह हजार और सात हजार है रिस्पेक्टिवली। ठीक है, क्लियर है, समझ में आया, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की? बहुत ही शानदार मेथड है, बहुत ही अच्छा मेथड है, और ये मेथड तो मैं आपको सिखाने के लिए दिखा के बता रहा हूँ, बट एक्चुअली में आप इसे मन में भी कर सकते हो, है ना। बहुत कम जगह है ना इसके लिए चाहिए होती है, तो छोटा छोटा करके भी आप सवाल को सॉल्व कर लोगे और आपके अगल बगल वालों को पता ही नहीं चलेगा कि आपने क्या किया कैसे किया। ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और सीखने की कोशिश करते हैं। अब आपसे बोला है if salary of A is rupees three hundred more than that of B. अच्छा, तो ए की जो सैलरी है वो बी से क्या है, तीन सौ रुपए ज्यादा है। अच्छा, अब वो बोल रहा है if salary of A is increased by sixteen two by three percent, तो सिक्सटीन टू बाई थ्री परसेंट का मतलब होता है one by six increased, increased and that of B is increase by fourteen two by seven, और बी की सैलरी इंक्रीज हो रही है फोर्टीन टू बाई सेवन से, यानी कि वन बाई सेवन से इंक्रीज हो रही है। ठीक है, आप बोल रहा है A salary would be four would be rupees four hundred more than B, यानी कि अभी भी, अभी भी ए की सैलरी चार सौ रुपए ज्यादा ही है बी की सैलरी से, जबकि पहले कितनी थी, तीन सौ थी, अभी कितनी है, चार सौ है। बट ये जो चार सौ का डिफरेंस आया, पहले तीन सौ था दोनों के बीच का डिफरेंस, अब चार सौ का हो गया। ये क्यों आया? क्योंकि दोनों की सैलरी में कुछ चेंजेस किए गए हैं। तो यहां पर हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखते हैं। यहां पर हमने लिखा ए, यहां लिखा बी। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि ए की जो सैलरी है, ठीक है ना, यहां पर अगर हम बोलता हूं कि ए की सैलरी को हमने सिक्सटीन टू बाई थ्री परसेंट से इंक्रीज किया है, ठीक है ना, ठीक है, तो इसको अपन ऐसे लिखते हैं। अगर हम ए की बात करें तो ए की जो सैलरी थी अगर वो पहले छह थी तो बाद में कितनी हो गई, सात हो गई। ठीक है, अगर ए की सैलरी की बात करें तो पहले अगर वो छह यूनिट थी तो अब एक से इंक्रीज हो गई, सात हो गई। अगर हम बी की बात करते हैं तो बी की सैलरी अगर पहले सात थी तो एक से इंक्रीज होकर कितनी हो गई, आठ हो गई। ठीक है, यहां तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब अगर मैं आपसे बोलता हूं कि इनिशियली जो ए की सैलरी थी और फाइनली जो ए की सैलरी है, इनिशियली जो बी की सैलरी थी और फाइनली जो बी की सैलरी है उसका रेशियो हमने यहाँ पर लिख दिया है। अच्छा, अगर मैं आपसे बात करता हूं तो मैंने बोला कि ए और बी की सैलरी के बीच का जो डिफरेंस था इनिशियली वो तीन सौ रुपये था, और बाद में वो कितना हो गया, चार सौ रुपये हो गया। तो क्या ये चीज आपको समझ में आई कि हाँ सर ये समझ में आ गया कि ए की सैलरी बी की सैलरी से ज्यादा है तो इसका जो डिफरेंस आएगा वो तीन सौ आएगा। बाद में भी ए की सैलरी बी की सैलरी से ज्यादा ही है तो भी इसका जो डिफरेंस आएगा वो यहाँ पर चार सौ आएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है। अच्छा, यहाँ पर घबराना नहीं है कि सर ये तो छह है और ये सात है तो छह तो छोटा होता है। अरे जो वैल्यू यहाँ पर है उसका इसके साथ जब रेशियो ले रहे हैं तो वो सिक्स टू सेवन बन रहा है, ठीक है ना। तो आपको ये छह और सात को नहीं देखना, छह और सात क्या है वो आपको पता लगाना है। अच्छा, आपसे बोला फाइंड एज सैलरी, यानी कि आपको शायद इस इनिशियल सैलरी की वो बात कर रहा है। तो पहले क्या करेंगे, पहले करेंगे सिक्स एट जा फोर्टी एट, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन और फोर्टी एट का जो डिफरेंस है वो आपका एक यूनिट का है। और यहां पर हम क्या करेंगे, ध्यान से देखना, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है, और ये आ गया ट्वेंटी फोर। तो साफ साफ दिख रहा है कि इसका जो डिफरेंस है वो कितना है, चार सौ है। तो वन यूनिट के लिए कितनी है आपके पास, चार सौ है। अब वन यूनिट के लिए अगर चार सौ है तो आपसे बोल रहा है ए की सैलरी बताओ, यानी इनिशियल सैलरी यानी छह की वैल्यू मांग रहा है, तो छह यूनिट जो होगा वो साफ साफ दिख रहा है कि वो ट्वेंटी फोर हंड्रेड होगा, और यही आपके सवाल का सही जवाब है। कोई फॉर्मूला नहीं, कुछ याद नहीं करना, बस ऑपरेट करना है, ठीक है। सिंपल, सरल, आसान, इजी, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की, हाँ या ना जल्दी से बता दो, ठीक है। चलिए तो फटाफट कुछ और सीखने की कोशिश करते हैं, कुछ और जानने की कोशिश करते हैं। जैसे यहां पर बोल रहा है in an exam the ratio of selected to unselected candidate was six is to one. तो कोई एग्जाम है उसमें क्या हो सकता है, आप उस एग्जाम में या तो सिलेक्ट हो गए या तो नहीं हो गए, यही हो सकता है, है ना। तो यहां पर बोल रहा है कि एग्जाम है जिसमें सेलेक्ट होने वाले और अनसेलेक्ट होने वाले कैंडिडेट का जो रेशियो है वो सिक्स इज टू वन है। तो आप लिखोगे यहां पर सेलेक्ट, फिर लिखोगे अनसेलेक्ट और यहां लिखोगे टोटल, ऐसे लिख लेते हैं। तो अगर मैं बोलूं कि इनिशियली जो रेशियो था सेलेक्ट होने वालों का और अनसेलेक्ट होने वालों का वो सिक्स टू वन था। अगर मैं बोल दूं कि छह लोग सेलेक्ट हुए, एक अनसेलेक्ट हुआ, तो छह प्लस एक टोटल सात लोगों ने अप्लाई किया होगा, उसमें से छह लोग का हो गया, एक का नहीं हुआ। फिर बोल रहा है इफ थर्टी लेस हैड अप्लाइड। अब देखो आपको समझ में आना चाहिए कि सर ये आपने टोटल का क्यों बनाया, यहाँ तो सिलेक्टेड और अनसिलेक्टेड की बात हो रही थी, तो आपने टोटल क्यों बनाया, क्योंकि सवाल में आगे चलकर उसके उससे रिलेटेड कुछ दिया है कि इफ थर्टी लेस हैड अप्लाइड, अगर तीस लोग कम अप्लाई करें तो ये तो वो लोग हैं ना जो जाएंगे उस एग्जाम के लिए, वो तो, वो तो टोटल लोग होंगे ना, उसमें से किसी, किसी का होगा और किसी का नहीं होगा, तो वो सिलेक्टेड और अनसिलेक्टेड के कैटेगरी में आएंगे। तो इफ थर्टी लेस हैड अप्लाइड, इसका मतलब यहां पर जो डेटा है वो इससे तीस कम है।
तो यहाँ पर आपका ये 30 आ जाएगा, यानी कि यहाँ जो वैल्यू है और यहाँ जो वैल्यू है उसका डिफरेंस 30 है। ये आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि जितने लोगों ने पहले अप्लाई किया था उससे 30 लोगों ने कम अप्लाई किया, तो डिफरेंस 30 आना चाहिए। अच्छा, एंड 10 लेस सेलेक्टेड, और यहां पर बोल रहा है कि पहले जितने लोग सेलेक्ट हुए थे और अब जितने लोग सेलेक्ट हो रहे हैं उनके बीच का डिफरेंस कितना है, 10 है। कितना है, 10 है। तो बोला the ratio of selected to unselected would have been seven is to one. तो ऐसा होने की वजह से सेलेक्टेड और अनसेलेक्टेड का रेशियो कितना हो जाएगा, सेवन इज टू वन हो जाएगा। यानी कि 7 लोग अगर सेलेक्ट हुए, एक अनसेलेक्ट हुआ, तो 7 प्लस 1 8 लोगों ने अप्लाई किया होगा। ये हम, हमें यहां से पता चल गया। आपसे बोला how many candidate had applied for the exam, यानी कि आपको इस 7 की वैल्यू मांग रहा है, आपसे ये 7 की वैल्यू मांग रहा है। इनिशियली कितने लोगों ने अप्लाई किया था वो आपसे मांग रहा है। तो हम यहाँ पर अब खेलेंगे कैसे, ध्यान से देखना है, हम यहाँ पर खेलेंगे कैसे। हमें यहाँ पर 10 और 30 किसका दिया है, सेलेक्टेड और टोटल का दिया है। तो हम यहाँ लिखेंगे टोटल, यहाँ लिखेंगे सेलेक्टेड, टोटल के नीचे क्या लिखेंगे 7, सेलेक्टेड के नीचे क्या लिखेंगे 6। ठीक है, अब टोटल के नीचे 8 लिखा था तो यहाँ 8 लिख देंगे, सिलेक्टेड के नीचे यहाँ 7 लिखा था तो यहाँ 7 लिख देंगे। फिर टोटल के नीचे यहाँ पर लिखा हुआ था 30 और यहाँ पर लिखा हुआ था 10। बात खत्म हो गई। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ध्यान से देखिए। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ध्यान से देखिए, ठीक है, फोकस फोकस। तो ये हो गया 49, ये हो गया 48, डिफरेंस कितना 1 यूनिट आ गया। ठीक है, अब यहां पर क्या हो गया 80, है ना, ये आपका क्या हो गया 80 और ये क्या हो गया आपका 210, मतलब 210 और यहां पर हो गया 80। तो यहां पर जो डिफरेंस आ रहा है वो आपका आ रहा है 130 का, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ रही है, 130 आ रही है। अगर एक यूनिट की वैल्यू 130 आ रही है तो आपसे पूछा है कि कितने लोगों ने अप्लाई किया था, इसका मतलब आपसे 7 की वैल्यू मांग रहा है, 7 की वैल्यू मांग रहा है। तो 7 की वैल्यू मांग रहा है, इसका मतलब यहां पर 7 यूनिट की वैल्यू आपसे मांगी जा रही है। तो 7 इंटू वन थर्टी करेंगे तो ये आ जाएगा nine one zero, nine one zero. तो ये आपके सवाल का जवाब आ जाएगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की? क्लियर है? क्लियर है? एक बार चेक कर लो कि भैया सिलेक्टेड और अनसिलेक्टेड का रेशियो सिक्स इज टू वन था तो टोटल 7 लोग होंगे, 30 लेस हेड अप्लाइड तो यहाँ 30 हो गया, 10 लेस सेलेक्टेड तो यहाँ पर 10 हो गया, तो रेशियो सेलेक्टेड और अनसेलेक्टेड का सेवन इज टू वन होगा तो यहाँ पर 8 आ गया। How many candidate had applied for the exam, यानी कि आपसे 7 की वैल्यू मांग रहा था, तो हमने लिखा 7 6 और 8 7 और यहाँ पर लिखा 30 और 10, 49 48, डिफरेंस 1 आ गया। 80 और 210, डिफरेंस कितना आ गया 130 आ गया। तो 1 यूनिट की वैल्यू जो है 130 है, ठीक है, तो यहाँ से 7 यूनिट के लिए कितनी होगी, 910 होगी, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। अब आपके पास एक सवाल आ गया, बहुत ही शानदार सवाल, मिक्सचर का सवाल है। A vessel contains a mixture of milk and water in the ratio 14:3। तो एक वेसल है जिसमें मिल्क और वाटर का मिक्सचर है और उसमें मिल्क और वाटर का रेशियो 14:3 है, ये हमें दिया गया है, ये हमने यहां पर लिख दिया। फिर बोल रहा है now 25.5 litres of the mixture is taken out. तो यहां पर जो मिक्सचर है उस मिक्सचर में से हम मिक्सचर निकाल रहे हैं, बट वो मिक्सचर की क्वांटिटी कितनी है, 25.5। तो जब भी अगर मुझे मिल्क निकालना होता है तो मैं यहां लिखता हूं, वाटर निकालना होता है तो मैं यहां लिखता हूं, बट मैं जब मिक्सचर निकालता हूं तो मैं बीच में लिखता हूं। तो मैंने यहां से 25.5 लीटर मिक्सचर निकाल लिया, मिक्सचर निकाल लिया। अच्छा, जब मैं मिक्सचर में से मिक्सचर निकालता हूं तो क्वांटिटी कम हो जाती है, बट उस क्वांटिटी में जो रह जाएगी या जो निकाल ली है उसमें मिल्क और वाटर का रेशियो दोनों जगह, मतलब जैसे एक कंटेनर में मिल्क और वाटर का रेशियो था, उसमें मिल्क और वाटर का रेशियो कितना था, 14:3 था। इसमें से आपने कुछ क्वांटिटी बाहर निकाल ली, ठीक है। अब वो जो कंटेनर था ना उसमें मिल्क और वाटर अभी भी है, उसकी क्वांटिटी कम हो गई है क्योंकि आपने ये निकाल लिया, बट उसमें जो रेशियो है मिल्क और वाटर का वो अभी भी 14:3 है, और ये जो आपके हाथ में मिल्क और वाटर का है मिक्सचर, इसमें भी मिल्क और वाटर का रेशियो 14:3 ही है, क्वांटिटी अलग अलग है, ठीक है। अच्छा, तो यहां आने की, यहां से यहां आने के बीच में आपका ये रेशियो चेंज नहीं होगा, क्वांटिटी चेंज हो जाएगी। अगर यहां पर Q क्वांटिटी थी तो यहां पर Q minus twenty five point five litre होगा। अच्छा, ठीक है। अब आपसे बोल रहा है कि now 25.5 litre of the mixture is taken out, ठीक है, from the vessel and 2.5 litre of pure water, आपने 2.5 लीटर प्योर वाटर ऐड किया है, ऐड किया है। अच्छा, और फिर 5 लीटर प्योर मिल्क भी ऐड किया है, 5 लीटर आपने प्योर मिल्क भी ऐड किया। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर यहां पर जो डेटा होगा ना, इन दोनों जगह पर, इन दोनों बॉक्सेस में जो डेटा होगा, समझो यहां पर जो मिल्क था उससे ज्यादा मिल्क होगा क्या यहां पर? हाँ, क्यों? क्योंकि आपने 5 लीटर मिल्क ऐड किया है। तो अगर ये वैल्यू में मैं 5 लीटर ऐड करूंगा तो ये वैल्यू आएगी, यानी कि इन दोनों का जो डिफरेंस है वो नेगेटिव आना चाहिए, ठीक है। उसी तरह से यहां पर जो वाटर था उससे 2.5 लीटर वाटर ज्यादा है यहां पर, तो इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो भी क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। या दूसरे शब्दों में आप ऐसे याद रखो कि अगर आप ऐड कर रहे हो तो यहां पर जो साइन लगाओगे वो आप नेगेटिव लगाओगे, अगर आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो यहां जो साइन लगाओगे वो प्लस लगाओगे, क्योंकि ऐड करते समय ये कम है और ये ज्यादा है तो डिफरेंस नेगेटिव आता है, और सब्ट्रैक्ट करते समय ये ज्यादा है और ये कम है तो डिफरेंस करते समय ये वैल्यू पॉजिटिव आ जाती है। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। अब यहां पर फोकस करेंगे। आप बोल रहे हैं कि जब आपने 2.5 लीटर पानी और 5 लीटर दूध ऐड किया, तो रिजल्टेंट मिक्सचर में क्या बोल रहा है, 20% वाटर हो गया। तो अगर 20% वाटर हो गया तो इसका मतलब 80% क्या होगा, मिल्क होगा, और इसका रेशियो कितना होगा, फोर इज टू वन होगा। तो ये आ जाएगा आपका फोर इज टू वन, ठीक है ना। अच्छा, अब यहां पर हम क्या कर सकते हैं, ध्यान से देखो, आपसे बोल रहा है कि what was the initial quantity of mixture in the vessel before replacement, यानी कि इनिशियली जो मिक्सचर था उसकी क्वांटिटी कितने लीटर थी बताओ, ये पूछ रहा है आपसे। यानी कि 14 प्लस 3 17 की वैल्यू वो मांग रहा है। अब ध्यान से देखो, हम या ये जो चीज है ना, ये हम अभी तक कर रहे थे कि हमें इनिशियल रेशियो फाइनल रेशियो पता होता था और उनके बीच का डिफरेंस पता होता था। अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखो, मैंने लिखा ये हो गया 14, ये हो गया 12, डिफरेंस कितना आ गया, 2 यूनिट आ गया, डिफरेंस कितना आ गया, 2 यूनिट आ गया। फिर यहाँ पर लिखेंगे मतलब 4 इंटू माइनस का 2.5 होगा तो ये कितना हो जाएगा, 10.5 हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, दोनों तरफ अगर माइनस साइन है तो आप इसको कैंसिल भी कर सकते हो, बट अगर एक तरफ माइनस और एक तरफ प्लस है तो उसको कंसिडर करना जरूरी है, बट यहाँ पर माइनस माइनस या प्लस प्लस हो तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर वो अपने आप उसको आप निग्लेक्ट कर सकते हो। तो 4 इंटू टू पॉइंट फाइव कितना हो गया, 10 हो गया, और 1 इंटू फाइव कितना हो गया, 5 हो गया। 10 और 5 का डिफरेंस कितना आएगा, 10 और 5 का जो डिफरेंस है वो कितना आएगा, 5 आएगा। तो यानी कि 2 यूनिट की वैल्यू कितनी है, 5 है। 2 यूनिट की वैल्यू कितनी है, 5। ये 5 क्या है, ये 5 लीटर है, ठीक है। तो साफ साफ दिख रहा है कि एक यूनिट की जो वैल्यू है वो आपकी कितनी है, 2.5 लीटर है, 2.5 लीटर है, ठीक है। अब आपको वैल्यू किसकी चाहिए, आपको चाहिए इनिशियल मिक्सचर जो था उसकी क्वांटिटी कितनी, यानी कि आपको 17 की वैल्यू चाहिए। आपको किसके लिए चाहिए, 17 की वैल्यू चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, बट यहां पर एक लूप होल है। लूप होल क्या है कि आप इस बॉक्स में अभी सिर्फ वैल्यू किसकी निकाल सकते हो, इस ऊपर वाले रेशियो की वैल्यू निकाल सकते हो, आप ये नहीं निकाल सकते क्योंकि ये तो इस बॉक्स के बाहर है। तो आपने बोला सर अगर एक यूनिट के लिए 2.5 है तो 14 प्लस 3 यानी कि ये जो 17 है, इस 17 यूनिट की वैल्यू क्या होगी, तो आप बोलोगे सर 17 इंटू ढाई हो जाएगी। तो 17 इंटू टू पॉइंट फाइव का मतलब है कि 17 टू ज़ा थर्टी फोर और 17 इंटू पॉइंट फाइव करेंगे तो आधा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 8.5। तो सॉल्व करने पे आएगा ये 42.5, ठीक है। आप ऐसे इसको मेंटली भी कर सकते हो। तो ये आ गया आपका 42.5 लीटर। बट ये 42.5 लीटर तो यहाँ जो मिक्सचर है ना वो है, इनिशियल मिक्सचर तो ये पड़ा हुआ है। तो आप बोलोगे कि सर ये मिक्सचर कब आया मेरे पास, जब मैंने इनिशियल मिक्सचर में से 25.5 लीटर निकाल दिया था। तो इसका मतलब 42.5 में ये 25.5 ऐड कर दो तो ये आपका आ जाएगा 68 लीटर।
इनिशियल मिक्सचर जो आपसे मांगा जा रहा था वो यही है। तो आपका जो आंसर है वो कितना है, 68 लीटर। तो काफी अच्छा सवाल है, इंटरेस्टिंग सवाल है और इस तरह के सवालों को करने में आपको बहुत सारा टाइम लगता है। तो अगर आप ये मेथड सीखते हैं तो आपका जीवन जो है बहुत आसान होगा। इस वीडियो को मल्टीपल टाइम देखिए, अगर कुछ दिक्कत है तो कमेंट करके बताइए। और अगर आप इसी तरह की कुछ और वीडियोस चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि quantitative aptitude कैसे आसानी से अटेम्प्ट किया जा सकता है, कैसे हम अपने नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स को बढ़ा सकते हैं, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं, ताकि आपको इस तरह के कंटेंट हम और देना शुरू करें। बट उसके लिए थोड़ा सा मोटिवेशन चाहिए होता है और वो हमें मिलता है आपके लाइक से और शेयर से। ठीक है, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पर आपसे मिलते हैं, आपको कुछ ना कुछ बताने की, सिखाने की कोशिश करते हैं। अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.